Hello guys, welcome back to my channel आज मैं बात करूंगा कैसी उन्टाइसर ड्रेस वाच के बारे में तो मैंने इसको recently Amazon से purchase किया है तो वीडियो में करेंगे इसके इंबॉक्सिंग और करेंगे इसका review दोसे इस watch से पहले दो और कैसी उन्टाइसर वाचेस का review मैंने इस चैनल पर किया है तो अब वीडियो का लिंक पर आपर कार्ट में देए आप चाहें तो देख सकते हैं दोस्तों अगर आपका watches में watch collection में आप फिर watch reviews में interest है तो प्लेज से चैनल को subscribe कीजिए, bell icon को press कीजिए future में काफी dressing videos channel पर आने वाली है तो कोई भी video आप miss नहीं करेंगे so before you guys jump into the video let's go to the intro Casio Inticer watches budget lovers के लिए बनाए गई है तो अगर आपको budget बहुत जादा नहीं है और अगर आपको budget में अच्छी watch लेना चाहते हैं तो Casio Inticer watches best option है इसमें आपको sports watch और dress watches सबी तरह के watches में जाएंगी इन watches कीमत लगबग 2000 से शुरू होती है और यह च्छे-7000 तक जाती है तो काफी अच्छी variety हमें इस range में देखने को मिलेगी Casio Edifice जो है उसका entry level 6 या 7000 से शुरू होता है और Casio Inticer का जो premium segment है वो 6 या 7000 में हम देख सकते हैं यहां पर एक screen protection ती जिसको भी उतार दिया है सो ब्लू कलर का डायल बहुत जारा अच्छा लग रहा है चलिए वाच के बारे में और जानते है सबसे पहले बात करते हैं इसके में अट्रेक्टिव पार्ट की जो की है डायल तो ब्लू कलर का यहां पर sunburst effect के साथ डायल दिया है और यह काफी अच्छा लग रहा है लाइट के reflection में जो आर इंडाइसे हैं और जो वाच के हैंड्स हैं इनको रोज गोल कलर का पेंट किया गया है और यह combination काफी अच्छा लग रहा है काफी appealing लग रहा है मुझे compare to जो silver कलर के डायल दाते हैं और जो black कलर के डायल दाते हैं उनकी comparison में मुझे blue कलर का यह टायल का अच्छा लग रहा है यहां पर हमें day और date window का complication देखने को मिलता है यहां पर कैसे को ब्रैंडिंग है टॉप पर और यहां पर बॉटम पर water resistance 50 meter dress watch में 50 meter water resistance काफी अच्छी बात है यह बॉटम पर हमें यहां पर Japan moment देखने को मिलता है इसका मतलब इसमें जो quartz moment यूज की गई है वो काफी high quality है काफी durable है वो और crown यहां पर जैसे मैंने बताया काफी अच्छे size के यहां पर दिया है काफी बड़ा size है यह और easily operate हो जाए गाई अगर मैं बात करूं case की तो case यहां पर प्रास कर दिये गया है और जिसको chrome paint किया गय देख सकते हैं काफी अच्छा design है यह दोसो metal bracelet इस watch का काफी अच्छा लग रहा है मुझे जो brush finish और chrome finish का combination दिये गया है यहां पर वो काफी appealing है काफी trending है और यहां पर buckle पर case की branding दी गई है यहां पर भी brush finish का यूज किया है और side पर यहां पर chrome finish का यूज किया है यह काफी अच्छा लग रहा है तो बात करते हैं case back की case back यहां पर stainless steel का दिये गया है और यहां पर case back की branding दी गई है 50 meter water resistance है model number है और sunburst effect पे दिया गया है तो काफी simple और classic है यह case back crystal यहां पर mineral कर दिया गया है इसका मतलब scratch crystal बहुत अची देखने को मिले गया हमें यहां पर flat mineral crystal दिया है यहां पर dome crystal नहीं है flat crystal भी काफी अच्छा लग रहा है इस watch के उपर overall जो watch का design है जो उसकी look है उस पर flat crystal काफी suit कर रहा है क्योंकि एक dress watch है तो उसका जो dial का layout है डाल का design है काफी minimalist दिया है case you ने और ऐसा ही dresses watch में required होता है जहां पर जारा complications नहीं दी जाती है और dial को as simple as possible रखने की कोशिश की जाती है case you ने काफी अच्छे तरीके से watch को design किया है जो सबसे अच्छा मुझे attractive part लगा वो है इसका indices का layout indices का color और indices की shape यह paste की गई है indices यहां पर यहां पर print नहीं है यहां पर जो minute marking है वो print की गई है और जो hands का design है वो भी मुझे काफी अच्छा लगा जो seconds hand की length है यह बहुत अच्छी है कई watches में छोटी होती है लेकिन catch होने आपर अच्छी length की हमें second hand जो length है वो दी है यहां पर बात करूं कर मैं इसके sunburst effect की तो यह मुझे बहुत अच्छ की है अगर मैं बात करूं dress watch के category में जो इसकी overall designing है वो मुझे काफी अच्छी लगी और formal जो टायर्स है फॉर्मल जो वियर्स हैं formal dresses है उनके साथ easily यह suit up हो जाएगी easy compliment करेगी उनको water resistance of this watch is 50 meter इसका मतलब आप इसको पहन कर rain में और shower में easily जा सकते हैं कुछ भी problem नहीं होने वाली यह watch के साथ यूजर। एटर में 30 meter water list देखने को मिलती है लेकिन kac frustration करते हैं इसके बैजल की तो बैजल यहां पर fix बैजल लिए घिया गया है कोई भी rotating बैजल यहां पर यहां पर नहीं देखने को मिलता है तो काफी neat design है यहाँ पर बेजल का भी लग्स भी काफी यहाँ पर अच्छे से design किये गए है उनकी जो shape है वो काफी अच्छी है तो बात करते हैं आप crown की तो crown यहाँ पर double pull crown है और single pull करने से यहाँ पर हम इसको clockwise direction में rotate करते हैं तो यहाँ पर day जो है वो change किया जा सकते है और कर anti-clockwise change करते हैं तो date change की जा सकती है और इसको double pull करेंगे तो यहाँ पर हमें जो time है वो set करने के option आ जाती है और यहाँ पर जो second hand है वो अभी रुक गया है अगर एक बार हम time set करके इसको press करेंगे तो फिर से यह शूरू हो जाएगा दोस्तों crown यहाँ पर most smooth crown में ने देखा अभी तक किसी भी watch में काफी इसली इसको operate करना तो अब आपर हैंड जो है वो लूम पेंट रहे हैं तो एक बार इसका जो लूम shot है वो हम देखते हैं without the light तो अब देख सकते हैं कि लूम यहाँ पर काफी bright है सिर्फ hands को लूम दिया गया है यहाँ पर जो minute indicator या फिर जो indices हैं उनको यहाँ पर लूम नहीं दिया गया है this is the wrist shot of this watch as you can see the blue color sunburst dial is looking amazing जो watch का overall design है जो watch का overall size है वो काफी compliment कर रहा है wrist के size को जो wrist का size है मेरी वो 6.25 inches है और जो watch का overall case size है वो 38 mm है दोस्तों 38 mm से लेके 40 mm के watches 6.5 inches के लिए best suitable मानने गई हैं और जो मेरी wrist का size है वो भी इसी category में आता है इसलिए मैं काफी चंकी watches लेना award करता हूँ और 38 से लेके 40 mm की watches मेरी wrist पर काफी अच्छी लगती है काफी complimenting लगती है मैं recommend करूँ यह watch उन लोगों के लिए जो 3000 से नीचे dress watch करीदना चाहते हैं मैंने यह watch Amazon से लगबग 2500 रुबे में खरीदी थी काफी value for money watch मुझे लगती है और यह one of the favorite watch मेरी बन चुकी है और जिसका overall design है जो इसका color है और जो size है वो काफी अच्छा लगा मुझे और I hope यह आपको भी अच्छी लगी होगी watch इस watch पर Casio हमें 2 साल के warranty देता है तो अगर watch खराब होती है कुछ भी दिक्कत आती है तो अब Casio के service center में जाके watch को repair करवा सकते हैं without any extra charges होगा कि यह watch Casio के premium जो looks वाली dress watches है वैसी लगती है इस watch is available in 3 dial colors blue, black and beige तो मैंने blue color वाले को purchase किया मुझे काफी trending और classy लगा जो rose gold color के hands और R indices हैं वो सारी watches में common है I hope यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को like की किजिए चैनल को subscribe किजिए, bell icon को press किजिए ताकि future में जो interesting videos आने वाली है उनमें कोई भी आप miss न करें दोस्तों इस वीडियो को share किजिए अपने सभी दोस्तों के साथ इनको watches में, watch collection में है फिर watch reviews में interest है इस watch का purchase link मैंने description में दे दिया है तो आप इसको वहाँ से purchase कर सकते ह मैंने अपने instagram का handler भी description में paste कर दिया है, आप चाहिने तो मझे instagram पर follow कर सकते हैं, so stay tuned to this channel, I will see you in the next video, till then keep loving your watch